दो लाख सब्सक्राइबर है, दस हजार लोग हमारा वीडियो देखेंगे तो पूरा आग लगा देंगे, तहलका मचा देंगे। और ये देख रहे होंगे, आपको बड़ा आश्चर्य लग रहा होगा कि आखिर ये क्या है। और ये देखिए बनारस का स्वामी नारायण मंदिर, ये देखिए काशी का पान
नहीं भैया आगे देखिए।
और यहाँ पर आपको शुद्ध घी का पूड़ी मिलेगा और सब्जी मिलेगा।
राइट साइड में अंग्रेजों के जमाने का पुराना।
पूरे वाराणसी शहर की आ, मंदिरों की आप यात्रा कर सकते हैं रोपवे के जरिए। और ये देखिए dashashwamedh ghat बारिश के दिनों में। यहाँ पर आप देखिए दीना चाट भंडार, फेमस चाट यहाँ पर मिलता है। और यह दीना चाट भंडार के जस्ट अपोजिट साइड में ये खाटू श्याम मंदिर। भयंकर तेज बारिश में बनारस की यात्रा। और दोस्तों अभी हम बारिश में भीगते हुए कैंट स्टेशन जा रहे हैं। हम लोगों को एक रुपया खर्च नहीं हुआ बनारस घूमने में। वो दोस्तों आखिरकार हमारा सपना पूरा होने वाला है all india travel यानी संपूर्ण भारत की यात्रा का। जब Bharat Darshan blog हमने चैनल बनाई थी तो हमारा मकसद यही था, सपना यही था, पूरे भारतवर्ष की यात्रा करनी है। साउथ इंडिया जाना है, महाराष्ट्र जाना है, कन्याकुमारी जाना है, जम्मू कश्मीर जाना है और वो सपना पूरा होने वाला है। और आप सबका सपोर्ट चाहिए। केवल दस हजार लोग, अगर दो लाख सब्सक्राइबर है, दस हजार लोग हमारा वीडियो देखेंगे तो पूरा आग लगा देंगे, तहलका मचा देंगे, पूरा भारत क्या पूरा विश्व घूम जाएंगे, आपसे वादा करते हैं। दोस्तों नमस्कार, Bharat Darshan blog पर आपका स्वागत है sampurn Bharat Yatra में। लखनऊ विपश्यना साधना करने के पश्चात ये बुद्धि हमारी खुली है कि कुछ नया करना है, कुछ बड़ा करना है, लोगों के कल्याण के लिए काम करना है कि लोग दुख से कैसे बाहर निकले। जब तक वो मौका नहीं आ जाता तब तक संपूर्ण भारत की यात्रा करनी है। और अपनी यात्रा की शुरुआत हम काशी से करेंगे। भारत की आध्यात्मिक सांस्कृतिक राजधानी काशी, पुरातन नगरी काशी। और यहाँ से अगर श्री गणेश हो संपूर्ण भारत यात्रा की, तो यात्रा का क्या कहना। और यहीं पर आपको जलेबा मिलता है। तो kashi railway station से जैसे आप बाहर निकलते हैं तो यहाँ का जलेबा और कचौड़ी सब्जी खाना न भूलें। और ये देखिए बनारस का स्वामी नारायण मंदिर मछोदरी में, गुजरात के स्वामी नारायण मंदिर के तर्ज पर बनाया गया है यहाँ पर स्वामी नारायण मंदिर। दोस्तों यहाँ पर लोग स्टे भी कर सकते हैं। शिव महापुराण कथा।
मन एकदम शांति हो गया पूरा, बहुत ज़्यादा।
तो अभी तो ये शुरुआत है, अभी काशी की यात्रा कर रहे हैं और पूरे भारतवर्ष की यात्रा करेंगे। और जितने भी मंदिर है, जितने भी आध्यात्मिक प्लेस है, जितने भी तीर्थ क्षेत्र है, जितने भी नेचुरल प्लेसेज हैं, वो हर जगह हम आपको लेकर के चलेंगे। तो बड़ी अद्भुत यात्रा होने वाली है। बस आप वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। और यहीं थोड़ा सा आगे काल भैरव मंदिर है काशी का। अगर आप काशी आते हैं और काशी की कोतवाल का दर्शन नहीं करते हैं तो काशी आने का क्या फायदा। क्या दिखा रहे हो आप हमें बनारस में?
देख रहे हैं पान कितना अजूबी अजूबा अजूबा मिल रहा है।
ये देखिए काशी का पान।
नहीं भैया आगे देखिए,
खाते नहीं।
तो अगर काशी ना काशी आए और काशी का पान ना खाएं, क्या खासियत है पान की?
ये घुल जाएगा मुंह में, पूरा मुंह में घुल जाएगा और घोट जाइए पान को।
अच्छा। और ये देखिए काल भैरव का दर्शन करने के लिए लंबी लाइन लगी हुई है। और यहाँ पर आपको शुद्ध घी का पूड़ी मिलेगा और सब्जी मिलेगा। कैसा लग रहा है आपको? चुट खाली अभी वेट कर रहे हैं, पहले खाई थी कभी? तो ये देखिए उत्सुकता काफी होती है यहाँ पर। <laughs> यहाँ पर तो ये भाई साहब बता रहे हैं कि सही है, टेस्टी है,
बहुत टेस्टी है, बहुत टेस्टी है, बहुत मजा आ गया।
मजा आ गया।
एकदम देसी घी का कचौड़ी और सब्जी। और
ये भैया ये कितनी पुरानी मिठाई की दुकान है काशी की?
ये इसको चालीस साल हो गया।
चालीस साल हो गए।
ये तो
यहाँ कचौड़ी गली में जो मिठाई की दुकान है, यहाँ के मिठाई का स्पेशल खासियत क्या होता है?
यहाँ के मेन जो है पुराने स्टाइल की आपको क्वालिटी प्रोडक्ट मिलेगा, जिसमें कई चीज है।
हाँ,
आपकी मलाई गिलौरी है, परमल है, खीर कदम है, चमचम है, ये पेड़ा है, तिरंगी बर्फी है, गुजिया है, लौंगलता है, काफ़ी मिठाई है।
यहाँ का जो मिलेगा वो कहीं नहीं मिलेगा।
जो टेस्ट और क्वालिटी इधर गली में मिलेगा आपको पूरे बनारस में नहीं मिलेगा।
वाह क्या बात है। तो यहाँ पर शुद्ध घी का कचौड़ी और सब्जी तो आप टेस्ट करेंगे ही बनारस आने के बाद, जो कि खास होता है। और यहाँ का मिठाई की बात ही कुछ और है, यहाँ की क्वालिटी जो होती है बहुत ज़बरदस्त होती है। और देखिए ठठेरी बाजार में पूरा ऊपर तार लटका हुआ है, तो अगर बनारस को तारों का शहर अगर करा, कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। और ठठेरी बाजार से हम निकलेंगे चौक की तरफ।
और दोस्तों अब हम आ चुके हैं बनारस में चौक पर।
चौक।
देखिए थाना चौक, राइट साइड में अंग्रेजों के ज़माने का थाना बना हुआ है। और ये चौक से ही राइट साइड दाल मंडी हड़हा सराय जाने का रास्ता है और बिल्कुल सीधे काशी विश्वनाथ मंदिर। और देखिए मणिकर्णिका घाट जाने का रास्ता, मणिकर्णिका द्वार। आज काशी विश्वनाथ के दर्शन हो गए,
हाँ, अभी तुरंत करके आ रहे हैं काशी विश्वनाथ।
क्या प्रोसीजर है,
प्रोसीजर यही है कि अगर आपको जाना पड़ेगा तो वी I P line से जाइए, जो कि तुरंत दर्शन होगा, पाँच दस मिनट में हो जाएगा। लेकिन जो ये वाला लाइन से वी I P line के तीन सौ रुपये लग रहे हैं वहाँ पे, जो कि वी I P counter वहाँ पे।
कितना पैसा लगता है वी I P का? अच्छा, और देखिए यहाँ पर कितनी भीड़ है काशी विश्वनाथ शिव जी का दर्शन करने के लिए। और देखिए काशी विश्वनाथ गली। दोस्तों अगर आप बनारस घूमने के लिए आते हैं तो यहाँ पर काशी विश्वनाथ मंदिर के बगल में अन्नपूर्णा मंदिर है और वहीं पर भोजन मिलता है, बहुत अच्छी क्वालिटी का भोजन मिलता है। और देखिए अन्नपूर्णा भोजनालय में हम लोगों का भोजन आ चुका है और अभी और आने वाला है ना। दोस्तों रियली यहाँ पर अन्नपूर्णा का प्रसाद काफी अच्छा लगा, मजा आ गया खाकर। और अब हम आ चुके हैं गोदौलिया चौक और यहीं से dashashwamedh ghat जाने का रास्ता है। और यहाँ पर दशाश्वमेध रोड में लेडीज के लिए सारा वियर क्लॉथ्स यहाँ पर मिलता है। और यहीं दशाश्वमेध घाट से पहले दशाश्वमेध भवन। हर हर महादेव। और ये देख रहे होंगे, आपको बड़ा आश्चर्य लग रहा होगा कि आखिर ये क्या है।
क्या है आप ही बताइए।
दोस्तों यहाँ पर रोपवे बन रहा है। आप Varanasi cantt जैसे उतरेंगे तो पूरे वाराणसी शहर की आ, मंदिरों की आप यात्रा कर सकते हैं रोपवे के जरिए। और रोपवे में इसी तरह का ये रहेगा, ये में चेयर वगैरह बना हुआ है। यहाँ में आ, जो टूरिस्ट यहाँ पर बैठ करके जो भक्त श्रद्धालु हैं और अपने गंतव्य तक जा सकते हैं।
इसके अंदर
रामनगर भी जा सकते हैं और Durga kund भी जा सकते हैं और यहाँ पर दशाश्वमेध भी आ सकते हैं। तो हर जगह जाने की व्यवस्था होगी। और चूंकि यहाँ पर बनारस में मेट्रो चलाना सुविधाजनक नहीं है, तो उसी के ऑप्शन में ये जो है लिफ्ट प्रोजेक्ट चालू किया जा रहा है, अभी बन रहा है और हो सकता है एक दो साल में बनकर तैयार हो जाएगा। चलिए यहाँ पर dashashwamedh ghat की यात्रा करते हैं अब।
संकट राष्ट्रे मासानां मास सप्तमे पूर्ण पवित्र मासे आदौ मासे। उत्तरार्धे तीर्थे वाराह मंत्रे मनमंत्रे।
और ये देखिए dashashwamedh ghat बारिश के दिनों में, बरसात में पूरा यहाँ पर मंदिर घाट वगैरह पानी में डूब चुका है।
घूमना है सौ रुपये एक आदमी का लगता है, मणिकर्णिका से हरिचंद तक।
घूमने कितना लगता है? कहाँ से कहाँ तक? अच्छा, मात्र सौ रुपया में यहाँ पर आप गंगा सैर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम आपको बनारस में खाटू श्याम मंदिर का एग्जैक्ट लोकेशन बताएंगे। और यहाँ पर आप देखिए दीना चाट भंडार, फेमस चाट यहाँ पर मिलता है। चाट भी मिलेगा, फुचका भी मिलेगा।
वो क्या पर्पज है मतलब?
और दीना चाट भंडार का प्राइस लिस्ट क्या है ये आप देखिए। कैसा लगता है यहाँ पर चाट वगैरह, फुचका वगैरह?
बहुत अच्छा लगता है,
क्वालिटी अच्छी होती है, तो प्राइस वगैरह ठीक है, ज़्यादा महंगा नहीं है।
प्राइस भी ठीक है।
सर क्या बताना चाहेंगे यहाँ कैसा चाट होता है? दीना चाट, दीना चाट कैसा होता है?
बहुत अच्छा,
अच्छा, क्वालिटी अच्छी है, टेस्ट वगैरह?
बहुत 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 अच्छा, बहुत सुंदर।
तो बनारस आने वाले को एक बार ट्राई करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, दीना चाट के यहाँ जरूर आना चाहिए।
ये देखिए पापड़ी चाट आ गया है अब। तो यहाँ पर अगर आप बनारस आते हैं तो दीना चाट भंडार, यहाँ का चाट, यहाँ का फुचका जरूर ट्राई कर सकते हैं। और यह दीना चाट भंडार के जस्ट अपोजिट साइड में राइट साइड में महालक्ष्मी गारमेंट्स है और बिल्कुल सामने आप देखिए खाटू श्याम मंदिर। आपको कहीं घूमना नहीं है, बिल्कुल दीना चाट भंडार के अपोजिट साइड में पड़ता है और इसी गली में आपको आगे बढ़ना है। और यहाँ से चौराहा है, छोटा सा चौराहा, और चौराहा से आपको लेफ्ट साइड घूमना है और थोड़ा सा आगे आपको जाना है, मुश्किल से दस कदम आगे। और यहाँ से आपको सीधे नहीं, राइट साइड घूमना है। और ये रहा राजस्थान के खाटू श्याम मंदिर के तर्ज पर बना हुआ श्री श्याम मंदिर बनारस में लक्सा में।
जो कि
तो बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा मंदिर है। और यहाँ पर देवकी नंदन ठाकुर जी भी आने वाले हैं, उनका आप डेट देख लीजिए, एक बारह से सात बारह दो हज़ार चौबीस तक इनका प्रोग्राम है। तो दोस्तों आखिरकार हम खोजते खोजते पहुंच चुके हैं खाटू श्याम मंदिर, यहाँ लक्सा लक्ष्मी कुंड बनारस में, जो राजस्थान के खाटू श्याम मंदिर के तर्ज पर बना है। और इसका टाइमिंग आप जान लीजिए, आप सुबह में पाँच बजे भोर से बारह बजे तक दर्शन कर सकते हैं श्याम बाबा के, और बारह बजे से चार बजे तक क्लोज रहता है। चार घंटे तक आप यहाँ मत आइए, चार बजे मंदिर खुलेगा। बनारसी फैब, और यहाँ पर ढाई सौ रुपये का कुर्ता मिल रहा है। ढाई सौ रुपये का कुर्ता है, only two hundred fifty rupees.
जी भैया, Two hundred fifty.
तो चलिए, चूंकि अभी यात्रा करनी है, ऑल इंडिया ट्रैवल करना है, तो दो ठो यहाँ पर कुर्ता खरीदते हैं।
साथ बनेगा ये वीडियो।
अच्छा, एक एक कुर्ता है ऑरेंज का।
जी हाँ, ऑरेंज कलर, ये मैरून कलर, इसमें बहुत सारे कलर आते हैं, ऑरेंज, येलो, वाइट, पंद्रह बीस, हाँ पंद्रह बीस कलर का सेट आता है।
हाँ, ये तो दो ठो कलर हमको दे रहे हैं आप, और ये पहन करके हम ब्लॉग बनाएंगे, ऑल इंडिया ट्रैवल करेंगे। और दोस्तों हमारी बनारस की यात्रा में बारिश भी शुरू हो चुकी है और अभी हम थोड़ी देर में कैंट पहुंचने वाले हैं। भयंकर तेज बारिश में बनारस की यात्रा।
चलिए।
और दोस्तों अभी हम बारिश में भीगते हुए कैंट स्टेशन जा रहे हैं, काफी तेज बारिश में दोस्तों, बहुत मजा आ रहा है।
ओकरे उठा के ओकरे ले चले का।
और दोस्तों अब हम लोग आ चुके हैं बारिश में भीगते हुए Varanasi cantt रेलवे स्टेशन। और दोस्तों आपको एक मन में प्रश्न होगा कि बनारस घूमने में खर्चा कितना आता है।
एक भी रुपया नहीं,
<laughs> ये मजाक नहीं कर रहा है, हम लोगों को एक रुपया खर्च नहीं हुआ बनारस घूमने में।
एक भी
kashi railway station पर हमने यात्रा शुरू की थी और वहाँ पर काशी विश्वनाथ मंदिर गए, dashashwamedh ghat गए, खाटू श्याम मंदिर गए, काफ़ी जगह हमने यात्रा की, एक रुपया खर्च नहीं हुआ। और अन्नपूर्णा में हमने भोजन किया, बहुत अच्छा लगा।
और बहुत अच्छा।
और अब हम आ चुके हैं Varanasi cantt और यहाँ से हम चलेंगे मथुरा वृंदावन।